नमस्कार, वेबदुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। कश्मीर पंडितों को अब मिलना चाहिए सम्मान। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता अनुपम खेर ने कहा कि भारतीय संविधान की धारा तीन सौ सत्तर, जो कि कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा देती है, उसे समाप्त कर देना चाहिए। उन्होंने कहा कि विस्थापित हुए पंडित समुदाय के लिए कश्मीर घाटी में स्मार्ट सिटी बनाई जानी चाहिए। रूट्स इन कश्मीर द्वारा आयोजित पत्रकार वार्ता में अनुपम खेर ने कहा, कश्मीर पंडित अब अपनी उन कॉलोनियों में वापस नहीं लौट सकते जहां पर वह पहले रह रहे थे, क्योंकि ज्यादातर जगह या तो जला दी गई है या फिर उन पर कब्जा कर लिया गया है। गौरतलब है कि नब्बे के दशक में पाकिस्तान द्वारा प्रायोजित आतंकवाद के चलते हजारों कश्मीर पंडितों को जान से मार दिया गया था, जिसके चलते लाखों पंडितों ने जम्मू, दिल्ली और मुंबई में शरण ली थी। आतंकवादी और अलगाववादी नहीं चाहते कि पंडित फिर से कश्मीर में बसे। संजय राउत पर भड़के आप, कहा गिरफ्तार करो। आम आदमी पार्टी ने मुस्लिमों के वोटिंग अधिकार पर की गई टिप्पणी को लेकर शिवसेना और उसके मुखपत्र सामना के संपादक संजय राउत के खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज करने की मांग की। आपने जारी एक बयान में आरोप लगाया कि लेख का उद्देश्य सस्ता प्रचार हासिल करना और समुदायों के बीच घृणा फैलाना है। उल्लेखनीय है कि शिवसेना के राज्यसभा सांसद संजय राउत चाहते हैं कि देश में मुसलमानों से मतदान का अधिकार वापस ले लिया जाए। शिवसेना के अनुसार ऐसा उन्होंने ओवैसी बंधुओं द्वारा लगातार जहर उगले जाने और तथाकथित धर्मनिरपेक्ष पार्टियों द्वारा तुष्टिकरण की राजनीति किए जाने के संदर्भ में दिया है। शिवसेना की विधान परिषद सदस्य और प्रवक्ता नीलम गोरे ने कहा कि लेख में यह कहने का प्रयास किया गया है कि जीवन के हर क्षेत्र में विकास के लिए जरूरी है कि कुछ नेता तुष्टिकरण की राजनीति को छोड़े, क्योंकि यह मुस्लिमों के हित में नहीं है। जर्मनी में गूंजा मेक इन इंडिया का नारा। फ्रांस के बाद जर्मनी में भी मेक इन इंडिया की गूंज रही। हनोवर में एक व्यापार मेले का उद्घाटन करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने जर्मनी और शेष दुनिया के निवेशकों को लुभाते हुए भारत में पूर्व अनुमान लगाने योग्य, स्थिर और प्रतिस्पर्धी कर व्यवस्था के साथ स्वागत करने वाले व्यापारिक वातावरण का वादा किया और कहा कि शेष अनिश्चितताओं का भी निराकरण किया जाएगा।
मोदी ने कहा कि दुनिया के उद्योग जगत से जो लोग आज यहाँ जुटे हैं उनसे मैं कहता हूं कि आज हमारे मेजबान के लिए हमारे मन में कोई विशेष पूर्वाग्रह नहीं है। भारत दुनिया को गले लगाने को तैयार है। अपने संबोधन के पूर्व हनोवर में न्यू टाउन्स हॉल में एक भव्य कार्यक्रम में मोदी ने गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण भी किया। इस मौके पर उन्होंने हिंदी में अपना संबोधन देते हुए कहा कि महात्मा गांधी पूरी दुनिया की मानव जाति के लिए आदर्श है। इस मौके पर बड़ी संख्या में जर्मन और भारतीय मूल के लोग एकत्र थे। भारतीय समुदाय ने मोदी मोदी के नारे भी लगाए।